कृषि बिल को लेकर भले ही सरकार बैकफुट पर हो और ये मान रही हो कि ये रार खत्म हो चुकी है, लेकिन अभी जो किसान हैं वो कतई मानने को तैयार नहीं है। और इस वक्त हम जेवर जो प्लाजा है, जेवर जो टोल प्लाजा है, वहाँ मौजूद हैं और यहाँ बड़ी संख्या में जो किसान हैं वो अभी भी यहाँ पर धरना चल रहा है उनका, बाकायदा तमाम जो इंतज़ाम है वो किए गए हैं। हाँ, लेकिन जो पल पल की जो सियासत है, चाहे वो लोकसभा राज्यसभा के भीतर की तस्वीरें हों, उन पर ये तमाम जो किसान नेता हैं वो नज़र ज़रूर बनाए रखे हुए हैं और लगातार उन तमाम मुद्दों पर यहाँ पर चिंतन और मंथन हो रहा है। लेकिन किसानों ने साफ कह दिया है कि फ़िलहाल वो यहाँ से हटने के मूड में कतई नहीं है। चौधरी महेंद्र सिंह जी हैं, चौधरी महेंद्र सिंह जी हैं, किसान यूनियन के बड़े नेता हैं और उनकी अगुवाई में ये जेवर टोल प्लाजा पे तमाम जो किसान हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं। महेंद्र साहब, अभी जिस तरीके से सरकार बैकफुट पर है, सबसे पहले ये आ, किस तरह से देखते हैं आप और अभी घर वापसी कब तक?
ये जो कानून है, जो काले कानून थे, ये एक बीमारी थी। चौधरी साहब ने भी बता दिया है कि जैसे कोरोना बीमारी आई, ऐसे ही ये कानून आए। कोरोना बीमारी गई, कानून भी गए। हमारी मेन समस्या है एमएसपी। एमएसपी की गारंटी दी जाए, क्योंकि किसान उसी दिन से लुटता पिटता आ रहा है। आधे <clears throat> मतलब आधे में किसान का माल खरीदा जा रहा है, किसान की लागत भी नहीं निकल रही। तो एमएसपी पे गारंटी दे ये, एमएसपी पे एक लॉ बना में, कानून बना में, जो एमएसपी से नीचे खरीदे उसके उसके खिलाफ कार्रवाई हो। ये हमारी मेन मांग है।
एक आपने बड़ा दिलचस्प बात कहा कि कोरोना की तरह ये बीमारी है और कोरोना गई उसी तरीके से ये बिल भी गया, लेकिन वापसी के भी संकेत हैं, थर्ड लहर भी कोरोना की आ रही है, तो क्या माना जाए, इसको जोड़ा जाए इससे कि नहीं जोड़ा जाए?
नहीं, थर्ड लहर को अब कोरोना की नहीं आएगी क्योंकि अब चुनाव आ रहे हैं, इनको सभा करनी है जगह जगह। वो तो खाली भय दिखाया जा रहा है इस तरह का, इस तरह का भय दिखाया जा रहा है कि थर्ड लहर आएगी। थर्ड लहर आई तो ये इनके चुनाव आ रहे हैं, ये सभा कैसे करेंगे भाई? कोरोना, कोरोना तो मोदी का एक बहुत बड़ा वो है, दोस्ती मानो कोरोना से हमारे प्रधानमंत्री की, क्योंकि जहाँ चुनाव होते हैं वहाँ कोरोना नहीं रहता है, वहाँ बड़ी बड़ी सभा होती है। जहाँ चुनाव नहीं रहता है वहाँ कोरोना कर दिया जाता है।
अच्छा।
हाँ, तो ये इन बीमारियों से कुछ लेना देना नहीं है हमें, क्योंकि जैसे कोरोना गया ऐसे ये बीमारी गई, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। वो गई, बहुत बढ़िया, एक संकट टल गया देश के ऊपर से, बहुत बड़ा संकट टल गया। लेकिन किसान को एमएसपी चाहिए। एमएसपी पे जब तक गारंटी ना दे, जब तक हम यहाँ से जाने वाले नहीं हैं।
लेकिन कुछ लोग उधर आपके किसान कह रहे थे कि जैसे सरकार ने कोरोना के खिलाफ टीकाकरण अभियान चलाया था, उसी तरह चुनाव में किसान भी सरकार के खिलाफ कुछ अभियान चलाने वाले हैं, ऐसा है क्या?
देखो, ये तो कहने सुनने वाली बात है, कौन क्या कहते हैं, हमें किसी की Rajneeti क्या लेना देना, हमें Rajneeti को लेना देना नहीं है। वोट देनी है, जहाँ मन करेगा वहाँ दे देंगे।
सब साथियों से कह रखा है भाई जो अच्छा लगे उसे दे दो। भाई हमारे प्रधानमंत्री की समझ में एक साल में आया कि देश का अन्नदाता है।
अच्छा
उससे पहले तो कभी खालिस्तानी, कभी पाकिस्तानी, कभी कभी आंदोलनजीवी, तरह तरह के नाम दिए जा रहे थे हमको। लेकिन एक साल में समझ में आया, ये हमें हमें बहुत ज़्यादा खुशी है इस बात की कि कम से कम एक साल में हमारे प्रधानमंत्री समझ गए कि देश का ये अन्नदाता है, किसान जो है ये देश का अन्नदाता है।
चौधरी साहब, एक बात और समझना हम चाहेंगे कि इस बार पूरी जो पश्चिमी Uttar Pradesh की सियासत है वो किसानों पर आधारित हो रही है। सभी जो दल हैं वो किसानों को पर यूँ कहें सियासी रोटियां सेक रहे हैं। आपको लगता है, चूँकि पश्चिमी Uttar Pradesh के आप बड़े नेता हैं किसानों के, आपको लगता है कि इस बार किसान जिधर गया उधर की सियासत बदलेगी, ऐसा कुछ लग रहा है क्या?
नहीं, Uttar Pradesh की ही क्यों, पूरे देश की मतलब इस वक्त सारा सौदा जो है मतलब किसान के ऊपर रुका हुआ है। पूरे देश का आदमी, पूरे देश का किसान, पूरे देश का मजदूर आंदोलित है, सभी आंदोलन कर रहे हैं। एक साल में सभी समझ गए इस चीज़ को कि ये बीमारी क्या है, सब समझ गए एक साल में। देखो, हम जब तक पूर्ण रूप से स्वतंत्र ना हो, उन्नीस सौ सैंतालीस में सिर्फ सत्ता परिवर्तन हुआ, गोरे गए और काले आ गए, व्यवस्था परिवर्तन नहीं हुई। ये लड़ाई व्यवस्था की है, ये, ये लड़ाई बड़ी है, तो जल्दी जाने का मतलब ही नहीं है, क्योंकि समझ में आएगी, धीरे धीरे समझ में आएगी और, और समझा के जाएंगे हम।
अच्छा, कब तक?
जब तक उनकी समझ में आए। ये कुछ सवाल ऐसे हैं जिनको सिर्फ सरकार से पूछो, हमसे मत पूछो। उनकी समझ में, उनकी समझ में जब तक आएगी, जब तक हम बैठे हैं।
सरकार सरकार तो कह रही है कि हमने सब कुछ कह दिया और कृषि बिल वापस होगा, उसके बावजूद किसान जिद्दी जिद कर रहे हैं और क्यों नहीं जा रहे हैं, प्रधानमंत्री तो कह रहे हैं।
भैया, हमारे देश के प्रधानमंत्री ने कहा था कि पंद्रह लाख रुपए खाते में आएंगे, आगे हमारे देश के प्रधानमंत्री ने कहा था कि दो करोड़ बच्चों को हर साल मतलब <clears throat> रोजगार देंगे, दे दिया। तो हमारे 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 प्रधानमंत्री तो बड़ी लंबी लंबी बात करते थे।
करेंगे आए बाईस तक।
हमारे प्रधानमंत्री कहते थे कि सन दो हज़ार बाईस तक आय दूनी कर दूंगा मैं, हो गई। तो ये कहने से काम नहीं चलेगा। ये जिस हिसाब से जो चीज़ आई है वो उसी हिसाब से मतलब बैक होगी, तभी काम चलेगा।
संशय है क्या? अभी भी संशय है क्या आप लोगों के जहन में?
संशय से बाहर निकलेगा मैं, हम संशय से बाहर निकलेगा भाई, भाई सच चल रहा है, दो मिनट लगती हैं। आज के सत्र में उन्होंने दोनों लोकसभा और राज्यसभा दोनों से पास कर दिया है, तो, तो उन्हें कितनी देर लगती है? उनका मन है, मन बनाएंगे तुरंत हो जाएगा। हमारा आज का कार्यक्रम था संसद घेरने का, लेकिन उन्होंने कहा भाई एक और माने लेते हैं तुम्हारी, भाई पलाली पे कोई हम मतलब केस नहीं करेंगे। हम बोले जब एक हमारी मान रहे हो तो हम भी थोड़ा सा आपसे, हम तो समझौता वाले आदमी हैं, हम तो बातचीत के <clears throat> बातचीत के जरिए हल निकालने वाले आदमी हैं।
अच्छा, आप भी पुराने हैं, क्या लग रहा है इसमें चुनाव का माहौल जो चल रहा है तो किसानों का जो माहौल बड़ा गर्मा रहा है, सभी सियासी पार्टियां डोरे डाल रही हैं, किसान का क्या रुख है इस बार?
नहीं, किसान को रुख तो यही है, यही पे आधारित है किसान तो। अब के एमएसपी पे गारंटी और इनका इन्हें जो रिपोर्ट करी है इनने किसानन पे, इन पे इनको मुआवजो इन्हें दे दे तो फिर किसानन ने क्या आपत्ति है? किसान कोई राजनीतिक तो है नहीं, किसान के हिसाब से तो वह बारी है, जा भैया को मन करे वह वोट दो, या तो कोई मतलब नहीं है हमें।
भाई हमको वोट नहीं चाहिए, हमको समस्या का समाधान चाहिए।
अच्छा,
अगर जो हमारी वोट लेनी है तो हमारी समस्याओं का समाधान करे।
तो अभी तो कह रही है ना bjp, तो कह रही है कि समस्याओं का समाधान हो रहा है, तो फिर आ,
कहने मात्र से थोड़ी होगा काम भाई, खाली कहने मात्र से थोड़ी, वो करके दिखाए। कहने मात्र का क्या मतलब है? अब तो सच चलाना भी नहीं है, ऑटोमेटिक सच चल रहा है। एक साल से जिसका इंतजार कर रहे थे वो करें, हमें कोई दिक्कत नहीं।
हाँ, कुछ कह रहे थे आप?
नहीं, कहाँ समस्या का समाधान कहाँ कर रही है ये? एमएसपी पे गारंटी कानून बना रही थी, अगर ये चाहें तो क्यों नहीं बना रहे हैं? हैं? मक्का बाजरा हमारा हज़ार ग्यारह सौ में बिकता है, ये कह रहे हैं हम इक्कीस सौ में खरीद रहे हैं। मोदी जी कहते हैं कि एमएसपी है, एमएसपी रहेगा, तो ये इनकी सरासर झूठ है, बस झूठ के सिवा ये कुछ नहीं है, जुमला है इनका। बस चुनाव आ रहा है तो ये नए लंबे लंबे फिर वादा कर, करेंगे। अब हमारा किसान जो जागरूक गया है, अब इनको सिखा देंगे कि किसान कौन कौन चीज़ होती है।
ये कह रहे हैं सिखाएंगे, किस किसान कह रहे हैं सिखाएंगे, कैसे सिखाएंगे आप लोग?
ऐसे सिखाएंगे भैया, देखो एक विधेयक बना था उन्नीस सौ छिहत्तर में, किसान सीमा परिवर्तन, हाँ, पूरा
अच्छा, ये पूरा लेके आए हैं क्या आप लोग?
हाँ बिल्कुल,
लेके आए हैं हम इसको,
अच्छा
ये सहारनपुर से लेकर मथुरा आगरा तक।
पूरा लेके आए हैं और इस पर आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई इस पर।
मतलब ये कानून बन के और रद्दी की टोकरी में पड़ गए, खाली कागजों पे, कार्यान्वित नहीं है।
रद्दी टोकरी में पड़ गया ये।
हम कार्यान्वित करा के जाएंगे, हमने संकल्प कर लिया है हाँ कि हम कर इस मुद्दे को भी।
अच्छा, इस मुद्दे को भी
अब एक बात बताइए, बहुत बड़ी बात है, साढ़े सात सौ किसान हमारे शहीद हुए हैं, आज तक प्रधानमंत्री के मुंह से एक शब्द सुना है आपने इस आंदोलन में?
नहीं, इस आंदोलन में तो नहीं सुना, लेकिन दुख जताया था, कहा कि बहुत दुख है मुझे। मौज।
बहुत दुख है, जिस दिन देश से माफी मांगी थी, किसान से माफी मांगी थी, वो भी एक जुमला था।
अच्छा, वो कैसे?
वो भी एक जुमला था।
नहीं, कैसे?
प्रधानमंत्री को किसानों से वार्ता करने के बाद में आ, ये सारी चीज घोषणा करनी चाहिए। भाई जो लोग लड़ रहे हैं, जो मर रहे हैं, वो क्या चाहते हैं, क्या नहीं चाहते, क्या पीड़ा है उनकी, बैठ के बात करते। इस तरह से कहना, इस तरह से <clears throat> माफी मांगना, भाई हमें तो शर्म आ रही, हमारे देश का प्रधानमंत्री इस तरह के शब्द बोले।
अच्छा, ये अगर मान लीजिए प्रधानमंत्री आपको सुन रहे हैं चौधरी साहब, तो क्या बोलेंगे सीधे प्रधानमंत्री से? अगर मान लीजिए बात कर रहे हैं, आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, दो शब्दों में जल्दी जल्दी।
मैं प्रधान मैं प्रधानमंत्री जी से दो शब्दों में एक बात कहना चाहूँगा। प्रधानमंत्री जी, परमात्मा से मैं विनती कर रहा हूँ कि आपकी बुद्धि को ठीक करें, आपकी बुद्धि को सही करें और देश के और देश के किसान के साथ में प्यार करें। जो देश का अन्नदाता है उसके साथ में प्यार करें। एक जन्मदाता ऊपर बैठा है, एक अन्नदाता ये बैठा है, तीसरे सब मतलब और तरह के लोग हैं। इस अन्नदाता से भी प्यार करें।
जो दिन रात 24 घंटे कमाता है, अपने बच्चे अपने घर को छोड़ के 24 घंटा खेत में पड़ा रहता है, जाड़े में, शीत में, गर्मी में, रात में, ना सांप से डरता है ना कांटे से डरता है, तुम्हारे लिए अन्न उगाता है। आप सबसे बुरा खाता है, सबसे सड़ा हुआ खाता है, क्यों बढ़िया माल को मार्केट भेजता है, मंडी में भेजता है, रेट अच्छे मिलेंगे तुझको। जो सबसे ज़्यादा खराब है उसको नोबिया बालक खा लेंगे इसे, उसको अपने लिए रखता है। तो उस पर तरस खाए, उसके लिए सोचे, उसके लिए विचार करे, इनकी हाय ले बैठेगी। आपको मैं प्रधानमंत्री जी से बात कर रहा हूं कि प्रधानमंत्री जी आपको इनकी हाय ले बैठेगी, इनके साथ न्याय करें।
जी अच्छा, ये
एक साल से ज़्यादा हो गया अब हमको।
चौधरी साहब, एक साल से ज़्यादा हो गया, और लेकिन आपको क्या लगता है कि ये पूरे अगर हम इसके पीछे जाएं और दो टुक में कहें तो क्या भारतीय जनता पार्टी को डर सता रहा था क्या कि अगर ये बिल वापस नहीं करते हैं तो Uttar Pradesh में हालात बेकाबू हो सकते हैं, और ख़ासतौर पे
Uttar Pradesh में हालात नहीं, दिल्ली में हो जाते और आज के दिन हो जाते हैं। ट्रैक्टरों से जाने का Plan था, आपने सब सुन लिया होगा पहले ही कि हर मोर्चे से 500 आदमी और 36 ट्रैक्टर चलेंगे। 36 ट्रैक्टर नहीं चलते, 3600 ट्रैक्टर चलते हैं। इतना जोश था किसान में। हम ये इन्होंने गलत नंबर डायल कर दिया। किसान की कीमत की पता नहीं है। किसान कभी हारता नहीं, कभी किसान नहीं हारता। किसान की एक फसल किसी वजह से बर्बाद हो गई, ओले पड़ गए, पानी पड़ गया, किसी वजह से बर्बाद हो गई, उसे तुरंत खेत को तैयार करके दूसरी फसल तैयारी कर देता है। किसान कभी हारता नहीं है। किसान जिस दिन हार जाएगा उस दिन देश हार जाएगा। किसान के बच्चे हैं जो सीमा पे आपको ठीक ठाक रखा रहे हैं। बता कौन से उद्योगपति के, कौन से उद्योगपति के वहां में <clears throat> बैठे, कौन से मंत्री के वहां बैठे, और वही अन्न उगाता है जमीन से, दिन रात कड़ी मेहनत करके वही अन्न उगाता है। तो इसमें तरस खाए। और परमात्मा से निवेदन करूंगा, परमात्मा हमारे प्रदेश के प्रधानमंत्री जी को सद्बुद्धि दे।
चलिए, बहुत शुक्रिया। ये एक बार फिर से तस्वीरें दिखा दें कि ये ढेर सारे किसान हैं और ये भारतीय किसान यूनियन का अनिश्चितकालीन जो धरना है वो है। फिलहाल इन्होंने ये तय कर लिया है कि जब तक बिल वापस नहीं होगा, घर वापसी नहीं होगी और काले कानून वापस लो, इस तरह के यहाँ नारे लग रहे हैं। फिलहाल यहाँ की जो सियासत है वो गरमाई हुई है और जेवर खासतौर पे प्लाजा पर किसान जो हैं वो पूरी तैयारी से हैं और कह रहे हैं कि जब तक सरकार बिल वापस नहीं करती, एमएसपी की गारंटी नहीं लेती, तब तक फ़िलहाल वो यहाँ से वापसी नहीं करेंगे। कैमरा पर्सन सौरभ पांडे के साथ अमितेश श्रीवास्तव, Rajneeti के लिए नोएडा से।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।